आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ हेलो शुलेंस, हमारे बास Question है Concave Mirror is used in Headlights of vehicles चारो डारेक्शन में इस तरह डिफ्यूजड होगा ओके जो Re-Up Light होगा इस तरह से तो जो हम Concave Mirror लगाते हैं वो क्या करेगा आपको Concave Mirror जो होता है वो इस तरह सेप का जो होता है वो जो Diffuse Light होगा यह Bulb का उसको क्या करेगा कि सबको हम जो Bulb लगाते हैं वो Generally जो होते Focus अब दा Concave Mirror पर लगाते हैं जिससे कि जो After जो भी Diverging रहे होगा Bulb से निकल ला उसको Converge करतेगा इस तरह से और उसको Focus करेगा आगे के Direction में ओके इस प्रकार से तो जो Concave Mirror का वर्क होता है वो यह होता है कि जो भी Bulb से निकला उसको Collect करके Collect करके यह सारे Light को एक साथ Focus करेगा आगे जिससे कि आगे जो भी भीकिल्स होगा या सरक होगा वो उस पर जाके Light मतलब दिखेगा और इस करण से ज्यादा दूर तक Distance Driver को दिख पाएगा तो First Option जो हो गया वो Correct हो गया क्योंकि यह कह रहा है कि Focus Light from the Bulb तो Definitely जो हमारा Concave Mirror है वो Focus करता है Light को इस सारे way को Collect कर देगा जो रे Balbs से निकलके इस तरह जा रहा हो तो जाही रहा हैCallस बाकित जो भी रे इस तरह डाइवर्ज होता जा रहा था इस को Collect करके और इस तरह वापीस उसको सारे way को एक हैस क्लेकर करके Focus कर देगा सामने वाला चीज़ पर स्वाम बहुत किलियर ली दिखेगा ओके है ठैंक्स